तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की। जितने भी एस्पिरेंट्स हैं या कैंडिडेट्स हैं जो चाह रहे हैं लॉ करना या करियर बनाना लॉ में, तो बिल्कुल सही जगह पे हैं आप, क्योंकि ये डेडिकेटेड चैनल है जहां आपको सारी जानकारी कॉलेज, कोर्स या करियर से जुड़ी लॉ से रिलेटेड मिलने वाली है। सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि सारी जानकारी मिलती रहे और दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी भला हो जाए। आज हम जो यहाँ इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वो बात कर रहे हैं हम किसकी, एनएलयूज़ की। और एनएलयूज़ एक एक करके हम सब डिस्कस कर रहे हैं ताकि आप जिसको टारगेट करना चाह रहे हैं उसकी जानकारी एटलीस्ट आपको रहे, उनके जो मेन मेन इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, पैरामीटर्स हैं जिन पे उन्हें हम अच्छा मानते हैं, वो जानकारी तो एटलीस्ट आपको रहे। हाँ, इसके अलावा अगर आपकी प्रोफाइल पर बेस्ट क्या है ये जानना चाह रहे हैं तो नीचे Profile Analysis Form भी मिल जाएगा जिसको फिल करके जानकारी आप ले सकते हैं। तो भाई आज हम बात करने वाले हैं किसकी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जी हाँ, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो कि लखनऊ में सिचुएटेड है। बिल्कुल अच्छा खासा नाम है इसका, RMLNLU। हाँ, अच्छा खासा जाना माना नाम शुमार है। NIRF रैंकिंग 15 है जहाँ तक है, ठीक है, जो कि लास्ट टू लास्ट ईयर इनको मिली थी NIRF में। और बाकी तो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन कुछ भी रैंकिंग दे देते हैं। हाँ, इनके रिकॉर्ड्स भी ठीक ठाक हैं, अच्छे हैं। प्लेसमेंट 18 लाख का हाईएस्ट पैकेज और ऑन एन एवरेज 10 लाख क्लेम करते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है क्या कैसे हैं। तो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए एक एक करके चीज़ों को देख लेते हैं। इनका कहना यह है कि भाई 1987 में जैसे बेंगलुरु का हाँ स्टैब्लिश्ड हुआ लॉ कैंपस, तब से थोड़ा सा बच्चों में लॉ से रिलेटेड करियर बनाने को बूस्ट आया और उसी आ, बोल सकते हैं उसी कड़ी में आगे चल के 2005 में इसको स्टैब्लिश्ड कर दिया गया इस इंस्टीट्यूशन को। और इसको अब हाँ Ram Manohar Lohia national law university RMLNLU के नाम से जाना जाता है। लखनऊ में स्टैब्लिश्ड हुई ये लॉ यूनिवर्सिटी है जो कि 42 एकड़ के कैंपस में फैली हुई है और बहुत सारी फैसिलिटी बच्चों को प्रोवाइड करा रही है। यूजीसी बीसीआई का इन्हें रिकॉग्निशन है, मतलब हाँ यूनिवर्सिटी ग्रांट देती है कमीशन, और बार काउंसिल ऑफ इंडिया जो कि लॉ कोर्सेज के लिए हाँ आपको एफिलिएटेड करते हैं। रैंकिंग्स की बात कर लें तो वो हम डिस्कस कर ही चुके हैं। 2020 में रैंकिंग अच्छी थी, 11वें नंबर की थी, अभी 21 में 15वें नंबर की हो गई है ज़्यादा तक है। इनके एमओयूज बहुत सारी हाँ इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के साथ हैं कोलैबोरेशन, जिनके कारण बच्चों को थोड़ा सा और सर्टिफिकेशंस की बात करें, इंटर्नशिप की बात करें, जिसमें थोड़ा सा नया करने को मिल जाता है। जैसे बर्मिंघम लॉ स्कूल हो गया यूके का, यूनाइटेड किंगडम का। इसके अलावा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी ये लखनऊ की है, बीबीए जानी मानी शुमार नाम है इस यूनिवर्सिटी का, तो इनके साथ भी कोलैबोरेशन है जो कि कोर्सेज ट्रांसफर करा देते हैं। फैकल्टीज़ की बात करें तो 100 से ज़्यादा फैकल्टीज़ काउंट है इनका। मोड ऑफ एजुकेशन ये अभी फिलहाल फुल टाइम कोर्सेज ही कंडक्ट करा रहे हैं जो कि ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन के थ्रू।
आप यहाँ पे एप्लीकेशन के थ्रू क्या कर सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही साथ एग्जाम्स वगैरह जो है ये जो मानते हैं, ऑब्वियसली बात है एनएलयू है, क्लैट के बेसिस पे अच्छे मार्क्स लेके आने पे ही आपको ये एनएलयू मिल पाता है। टाइप ऑफ स्कॉलरशिप तो बहुत सारी प्रोवाइड कराते हैं, मेरिट कम हो गया, मीन्स कम स्कॉलरशिप हो गया, नीड बेस हो गया, कैटेगरी बेस हो गया, सो डिपेंड करती हैं क्या कैसी, एक बार चेक करने के अंदर ऑफिशियल वेबसाइट जहां आपको ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी इसकी। तो हाँ, R M L Ram Manohar Lohia N L U, ठीक है, इस पर आप जाके dot A C dot I N लगाएंगे तो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जानकारी आपको पूरी यहाँ पर मिल जाएगी। एन आई आर एफ दो हज़ार इक्कीस में ये ग्यारह से पंद्रहवें नंबर पर खिसक गए। सातवें नंबर की इंडिया टुडे, इसको तो कोई मतलब है नहीं, लेकिन ठीक है, हाँ मिल जाती है तो बढ़िया है, अच्छी चीज़ है। कोर्सेज और फीस जो कि हमें पता होने चाहिए कि हम क्या करने वाले हैं, डिपेंड करता है हम क्या कर रहे हैं। भाई फाइव ईयर इंटीग्रेटेड कोर्सेज भी कर सकते हैं यूजी के, या फिर हम पीजी कर रहे हो, हो सकता है एलएलएम के दो साल एक साल के कोर्सेज कर सकते हैं, कुछ डिप्लोमा कोर्सेज हो अगर तो पीएचडी कोर्सेज हो। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले पीजी डिप्लोमा, ये कब होगा? जब आपके पास यूजी होगा, है ना। ऑब्वियसली बात है, अंडर ग्रेजुएशन की डिग्री होने के बाद यहाँ पे तीन कोर्सेज ये प्रोवाइड करा रहे हैं पीजी डिप्लोमा के, जिनकी फी स्ट्रक्चर की बात करें तो दस बारह हज़ार रुपये में एक साल की फीस में आपका काम यहाँ पे पीजी डिप्लोमा का हो जाएगा और साल भर का ही कोर्स रहता है, बिल्कुल बेफिक्र रहिए। B B B A L L B जो सबसे ज़्यादा बच्चे करते हैं, इंटीग्रेटेड कोर्स है, पाँच साल का ये होता है और एक ही कोर्स है जिसकी फ़ी इन्होंने पाँच लाख रुपए भी रखी हुई, मतलब एक लाख रुपए करीब एक साल की ट्यूशन फीस यहाँ पे हो जाती है। कैसे पहुँचेंगे तो ट्वेल्थ क्लास में forty five percent minimum marks होने चाहिए, ऑब्वियसली बात है, तब जाके आप क्या करेंगे, क्लैट दे पाएंगे और क्लैट में अच्छे मार्क्स लेके आने पे क्या हो जाएगा, आपको यहाँ एडमिशन मिल जाएगा। एलएलएम कोर्स है, ये पीजी कोर्स है, ऑब्वियसली बात है, एक कोर्स है यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये की फीस है यहाँ एक साल की इस कोर्स की, जिसके लिए आपको ग्रेजुएशन करनी पड़ेगी, फिफ्टी परसेंट के मार्क्स हो, क्लैट दिया हो और अच्छे परसेंटाइल के बाद आप यहाँ पे रैंकिंग के बाद एडमिशन ले पाएंगे। सर्टिफिकेट कोर्सेज नौ कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं, एक डेढ़ हज़ार रुपये से स्टार्ट होकर नौ दस हज़ार रुपये तक के छः महीने एक साल के कोर्सेज हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे कर सकते हैं। यूजी डिप्लोमा भी ये कंडक्ट कराते हैं, जिसके लिए हाँ ऑब्वियसली बात है क्या करना होगा आपको, ट्वेल्थ क्लास पास करना, बिल्कुल बिल्कुल साढ़े आठ नौ हज़ार रुपये एक साल का कोर्स है, ये कंडक्ट कराते हैं। पीएचडी तो फिर इसके लिए तो अलग ही आप यूजीसी नेट देंगे, जिसके बेसिस पे आपको हाँ एक सवा लाख रुपए, एक लाख सत्तर हज़ार कुछ बता रहे हैं ये तीन साल के कोर्स की फीस। तो ये कोर्सेज ये कंडक्ट यहाँ पे आपको करा रहे हैं लखनऊ, ठीक है। इसके बाद हम स्कॉलरशिप्स की बात करें तो हमने डिस्कस किया हुआ है कि बहुत सारी अलग अलग स्कॉलरशिप्स ये प्रोवाइड करा देते हैं। जैसे अगर हम बात करें यूजी कोर्सेज में तो B A L L B honours अगर आप यहाँ से कर रहे हैं तो इसके लिए क्या करना है, इंटर से मेरिट ये स्कीम चलती है, क्लैट पे अच्छे मार्क्स लेके आएंगे तब जाके यहाँ पे ये स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होंगे आप। और यहाँ ऐसे नंबर ऑफ टेन पार्टिसिपेंट यानी स्टूडेंट्स को ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड करा दी जाती है, ट्यूशन फी वेव ऑफ हो जाती है इसमें। हाँ, एलएलएम वाले जितने विद्यार्थी हैं वैसे भी बहुत कम ही रहते हैं, तो एक आध बच्चे को ही मिला होगा यहाँ पे, हाँ एक ही बच्चे को ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड होती है जिसमें इंटर से मेरिट में हाँ ऑब्वियसली बात है अच्छे मार्क्स लेके आओ। प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स इनके हमने अभी डिस्कस किए ही थे, क्या होता है भाई, इनके जो लास्ट टू लास्ट ईयर के आ, इन्होंने रिकॉर्ड्स बताए हैं, क्लेम करे हुए, हाईएस्ट पैकेज अठारह लाख का बताया है and on an average package जो बच्चों को दे रहे हैं ये दस लाख पर एनम का बता रहे हैं। तो यार देखो है नाम भी है और बच्चे जाते भी हैं और शुमार है, तो ऐसा देखो एक सौ चालीस से ज़्यादा रिक्रूटर्स यहाँ पे विजिट करते हैं, ऐसा इनका मानना है। और बहुत सारे अच्छे अच्छे लॉ फर्म्स भी यहाँ पे आते हैं बच्चों को रिक्रूट करने। तो ये रिकॉर्ड्स भी ठीक हैं। देखो होता क्या है कि इनको जैसे ही बढ़ाते चले जाओगे आप उतना ही अच्छा नाम आपका होता जाएगा। इनको एटलीस्ट मेंटेन तो करके रखना ही है, तभी नाम शुमार हो पाएगा। फिलहाल की फैसिलिटीज़ की बात कर ले तो ये जितने भी इंस्टीट्यूशंस है बेसिक ये सारी फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं। अब इनको कह ज़रूर फैसिलिटी देते हैं, लेकिन ये ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है भाई। अगर आप लॉ के कोर्स करा रहे हैं, मूट कोर्ट नहीं है आपके यहाँ, तो फिर कहाँ प्रैक्टिस कराओगे बच्चों को, सड़क पे करवाओगे क्या? तो ये एक फैसिलिटी होनी ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। लाइब्रेरी पढ़ेंगे कहाँ बच्चे, कहाँ उनको व्यवस्थाएं मिलेगी, चाहे यहाँ पे हम कैफेटेरिया भाई खाते पीते कहीं बच्चों चौपाल पे जाएंगे, यहाँ पे टपरे पे जाके खड़े होकर चाय पियेंगे, अच्छा लगेगा क्या? तो ये कैफेटेरिया हो गया, हॉस्टल रहने की, ये सारी फैसिलिटी आप देख पा रहे होंगे, बेसिक फैसिलिटीज़ है जो कि ये प्रोवाइड करा देते हैं। और भाई ये सारी बात हम किसकी कर रहे थे? हाँ, राम मनोहर लोहिया। हालांकि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया है, अच्छा खासा नाम है इनका, और यूपी में तो बहुत जाना माना शुमार नाम है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के साथ साथ हाँ ये बीजेपी के मुझे लगता है फाउंडर भी माने जाते हैं, ठीक है। सो उनके नाम पर यहाँ पे क्या है, ये नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है लखनऊ में। इसकी पूरी बात हमने डिस्कस कर ली है। अब अगर अपनी प्रोफाइल पे बेस्ट आप जाना चाह रहे हैं कि क्या बेस्ट होगा, यार ये मिल जाए तो इससे अच्छा कुछ है ही नहीं, है ना। मतलब एन एल यूज़ मिल गए तो फिर आपका तो हो सकता है कि बढ़िया फ्यूचर गुजर जाए। क्यों? क्योंकि हाँ अब बस आप गलत जगह ना फंस गए हो, वो अलग चीज़ है, लेकिन हाँ फिर भी अगर नहीं मिला है और भी ऑप्शंस देखना चाह रहे हैं अपने लिए क्या बेस्ट हो सकता है आपकी प्रोफाइल पे, तो फॉर्म फिल करना बिल्कुल नहीं भूलना है। हमारी टीम कांटेक्ट करेगी और आपको बताएगी क्या बेस्ट हो सकता है आपके लिए। बाकी मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and